ये जो कंडीशन अभी आप देख रहे हो, इसे हम कहते हैं acne के marks और अब जो आप कंडीशन देख रहे हो, इसे हम कहते हैं acne के scars. अब कई लोगों को ये दोनों कंडीशन साथ में भी हो सकती हैं और कई लोगों को अलग अलग भी हो सकती है, लेकिन इन दोनों का जो अंडरलाइन कॉज है, जो मेन रीजन है, वो है acne. मतलब आपके चेहरे पे पहले एक pimple आता है और उसके बाद या तो उसका निशान रह जाता है या फिर scar रह जाता है या फिर ये दोनों चीजें भी हो सकती है। लेकिन इन marks और dark spots को हटाना फिर भी रिलेटिवली आसान है। कई सीरम्स आते हैं मार्केट में, कई क्रीम्स भी आती हैं, कई होममेड फेस पैक्स भी हैं जो कि इनको हटाने में हेल्प करेंगे। कुछ नहीं तो अगर आप सिर्फ सनस्क्रीन भी डेली यूज करना स्टार्ट कर दो ना, तो कुछ महीनों में ये marks अपने आप चले जाते हैं। लेकिन अगर आपके फेस पे ये scars हो गए एक बार और आपने इन्हें जल्दी हटाया नहीं, तो ये चीज परमानेंट भी हो सकती है, जिसे हटाना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल ही है। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं acne scars के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि मेरे अपने खुद के दोस्त को भी ये प्रॉब्लम है और उसने मुझसे इस चीज का सोल्यूशन मांगा। तो मैंने उसे ये कहा, भाई प्लास्टिक सर्जरी करवा ले, क्योंकि इसका कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि भाई जब ये बड़े बड़े बॉलीवुड स्टार्स, करोड़पति सेलिब्रिटीज, जिनके लिए उनकी फेस वैल्यू ही सब कुछ है, जब वो इन acne scars को ठीक नहीं करवा पा रहे, तो भाई हम किस खेत की मूली हैं? भाई इन लोगों के पास पैसे की कमी नहीं होती, कोई भी treatment करवा सकते हैं। लेकिन उस साले ने मुझे अपनी दोस्ती का वास्ता दे दिया और बोला कि भाई प्लीज कुछ तो सोल्यूशन बता। अब भाई दोस्त के लिए कुछ तो करना था, इसलिए मैंने बहुत रिसर्च करी और मुझे सोल्यूशन मिला है। लेकिन एक कैच है। कैच ये है कि ये सोल्यूशन सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए काम करेगा जो या तो अपने टीनेज में है या ट्वेंटीज में है। तो भाई मेरे दोस्त का तो कुछ नहीं हो सकता, उसकी तो एज अब थर्टी प्लस हो चुकी है। लेकिन अगर आप अपने टीनेज में या ट्वेंटीज में और आपको acne scars की प्रॉब्लम हो रही है, तो सबसे पहले तो एक बात बता दूं कि भाई कोई Natural रेमेडी मुझे नहीं मिली, कोई फेस पैक नहीं मिला जो इन acne scars को ठीक कर सके। लेकिन हाँ, यूट्यूब पे वीडियोस बथेरे मिल गए मुझे जो कि ये क्लेम करते हैं कि भाई इनका फेस पैक लगाओ और आपके acne scars जो है दो दिन में क्लियर हो जाएंगे, आपकी स्किन स्मूथ हो जाएगी। अब ज्यादातर लड़के तो सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन ये जो लड़कियां हैं, दीदी आपकी स्किन क्लियर है, आपकी स्किन स्मूथ है, आप उसमें मक्खन लगाओ, मलाई लगाओ या कुछ भी घर से उठा के लगा लो तो अच्छी लगेगी। लेकिन जिसकी स्किन पे बड़े बड़े acne scars हैं, डीप डीप scars हैं, वो इंसान अपने चेहरे पे मक्खन लगा रहा है, मलाई लगा रहा है आपके कहने पे, उसको कहाँ Results मिलने वाले हैं इस चीज से? भाई मिलियंस में व्यूज आते हैं इन वीडियोस पे, और अगर मुझे भी व्यूज या लाइक्स ही चाहिए होते ना, तो मैं भी आप लोगों को ऐसी कोई डीआईवाई रेमेडी बता के आप लोगों का टाइम वेस्ट कर सकता था। लेकिन मेरा काम यही है कि मैं आप लोगों को जेन्युइन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूं। तो अगर आपको भी ऐसे ही जेन्युइन सोल्यूशन और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। सबसे पहले ये समझते हैं कि scars होते क्यों हैं। देखो, एक नॉर्मल pimple आपके चेहरे पे स्कारिंग का रीजन नहीं बन सकता। ये scars तभी होंगे जब आपको डीप सिस्टिक acne होता है। ये उस टाइप का acne है जो डीप आपकी स्किन के अंदर तक पेनिट्रेट कर चुका है। बहुत बड़े बड़े मोटे पस से भरे हुए पिंपल्स जब ये आपके चेहरे पे आ जाएंगे तो ये स्कारिंग का रीजन बन सकते हैं। और ये जितना टाइम आपके चेहरे पे रहेंगे उतने ज्यादा डीप और खराब तरीके के scars आपको देके जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो अगर आपके चेहरे पे ऐसे डीप सिस्टिक acne हैं तो आपको एक डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाके मेडिसिन लेनी चाहिए, क्रीम्स लेनी चाहिए जिनसे ये pimple जो है जल्द से जल्द हट जाए, क्योंकि भाई इन पिंपल्स को हटाना फिर आसान है, scars हटाना बहुत मुश्किल है। और दूसरी बात, चेहरे पे चाहे छोटा सा भी pimple हो उसे फोड़ना मत। जितना आप फोड़ के अपनी स्किन के ऊपर डैमेज करते हो ना, उससे कहीं ज्यादा डैमेज आपकी स्किन के नीचे होता है, जिसकी वजह से आपको scars हो सकते हैं, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम भी हो सकती है। देखो, आपका pimple चेहरे पे एक चोट की तरह है, जब ये चोट बहुत ज्यादा गहरी होती है तो एक गड्ढा छोड़ जाती है। आपकी बॉडी का हीलिंग मैकेनिज्म इस गड्ढे को भरने की कोशिश करता है, लेकिन कई बार पूरी तरीके से नहीं भर पाता, इसलिए आपके चेहरे पे ये स्कारिंग हो जाती है। तो सोल्यूशन क्या है? कोलेजन।
कोलेजन बेसिकली एक प्रोटीन है जो कि हमारी स्किन के नीचे होता है। आपकी स्किन टाइट, फर्म, स्मूथ और यंग दिखे, उसके पीछे कोलेजन ही रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन आपका डीप सिस्टिक acne इस कोलेजन को डैमेज कर देता है और जहां जहां ये कोलेजन डैमेज होता है वहां स्किन अनइवन हो जाती है, जिसे ही हम स्कारिंग कहते हैं। तो अगर आप अपने इस डैमेज कोलेजन को रिपेयर कर सको, रिप्लेनिश कर सको, तो आपके scars हट सकते हैं। अब भाई कहने में तो बड़ा आसान लग रहा है, तो फिर ये बड़े बड़े सेलिब्रिटीज ऐसा करवा क्यों नहीं लेते? क्योंकि देखो आप एक एज तक ही अपने कोलेजन को रिपेयर कर सकते हो, एक एज के बाद ये कंडीशन परमानेंट हो जाती है। इसके बाद आप चाहे महंगे से महंगे ट्रीटमेंट्स करवा लो, CO2 laser, chemical peeling करा के अपनी स्किन की बैंड बजा सकते हो, लेकिन इन scars को हटाना फिर भी मुश्किल है। अब सवाल यह है कि अपने कोलेजन को रिप्लेनिश कैसे करें। मेनली तीन तरीके मिले हैं मुझे। सबसे पहला है रेटिनॉल, इसे हम रेटिनॉइड भी कहते हैं, ट्रेटिनॉइन भी इसी का नाम है। ये क्रीम क्या करती है, आपकी स्किन पे कोलेजन प्रोडक्शन को इंक्रीज करती है, साथ ही सेल्स को रीजनरेट भी करती है, मतलब आपके स्किन सेल्स जो है जल्दी जल्दी रीजनरेट होते हैं, जिसकी वजह से आपकी स्किन स्मूथ हो सकती है। लेकिन जो डीप आपकी स्किन में डैमेज हुआ है ना कोलेजन, ये उस तक पहुंच नहीं पाती, इसलिए स्किन के ऊपर ऊपर तो काम करती है, लेकिन डीप स्कारिंग जो रखी है उस पर ज्यादा इफेक्ट नहीं कर पाती। इसलिए अगर आप इसे रेगुलर यूज करोगे तो पांच से दस परसेंट फर्क आपको दिख सकता है। ज्यादा टाइम तक यूज करने से शायद फर्क और भी ज्यादा हो जाए, लेकिन इसके साइड इफेक्ट्स भी बहुत है। मेनली इसका एक स्टार्टिंग फेज होता है जब आपकी स्किन पे बहुत ज्यादा रेडनेस, इचीनेस, शेडिंग होने लग जाती है, मतलब स्किन की पपड़ी बनके निकलने लग जाती है। आप इसे लगा के ज्यादातर धूप में भी नहीं जा पाओगे, बहुत ज्यादा सनस्क्रीन आपको अप्लाई करनी पड़ेगी, क्योंकि ये स्किन को बहुत ज्यादा सेंसिटिव भी बना देती है। और इस फेज के खत्म होने के बाद ही स्किन कुछ इंप्रूव करने लगती है। अब दूसरा तरीका है माइक्रो नीडलिंग। इस प्रोसेस में एक डिवाइस की हेल्प से आपके चेहरे पे छोटी छोटी इंजरीज की जाती है, जिससे बॉडी को एक सिग्नल मिलता है कि इस एरिया को क्योर करना है, इसलिए वहां पे वो फ्रेश कोलेजन को पहुंचाती है। और इन इंजरीज को क्योर करने के प्रोसेस में ही आपके scars भी क्योर हो सकते हैं। अब सुनने में तो आसान लग रहा है, लेकिन इसके भी डिसएडवांटेजेस हैं। पहला तो ये कि आप इसे एक्टिव acne पे यूज नहीं कर सकते, मतलब अगर आपके चेहरे पे छोटे मोटे पिंपल्स भी हैं तब भी आप इस प्रोसेस को यूज नहीं कर सकते, क्योंकि भाई ये नीडल्स उन पिंपल्स को फोड़ देंगी और आपकी skin problems दस गुना बढ़ जाएंगी। और दूसरी बात, चेहरे पे सुइयां चलानी है तो भाई इस प्रोसेस को घर पे खुद से करने के लिए तो मैं कभी रेकमेंड नहीं करूंगा। इस प्रोसेस को आपको किसी प्रोफेशनल की हेल्प से ही करवाना चाहिए। तुम में से कई सोच रहे होंगे कि डर्मा रोलर मिलता है मार्केट में, वही मंगा के चला लेंगे फेस पे। कभी मत करना ऐसा, अपनी स्किन से जरा सा भी प्यार है तो किसी अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट की हेल्प से ही आपको इस प्रोसेस को करवाना चाहिए। इसलिए प्रोसेस एक्सपेंसिव जरूर है, दस से बारह सेटिंग में आपके तीस से साठ हजार रुपए लग सकते हैं। तीसरा तरीका है, आप सप्लीमेंट्स के थ्रू अपनी बॉडी में नेचुरली कोलेजन लेवल्स को इंक्रीज कर सकते हो। अब देखो, मैंने पहले बताया था कि जो कोलेजन डैमेज हुआ है वो डीप आपकी स्किन के अंदर है, तो एक्सटर्नली तो आप उस तक नहीं पहुंच सकते, लेकिन अगर आप इंटरनली अपनी बॉडी में कोलेजन लेवल्स इंक्रीज कर सको तो आपका ओवरऑल कोलेजन इंप्रूव हो जाएगा और आपके scars भी ठीक हो सकते हैं। अब देखो भाई, ये सबसे लंबा रास्ता है, जल्दी रिजल्ट नहीं मिलेंगे, लेकिन इसको लेने के कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। अब देखो, मार्केट में बहुत सारे कोलेजन सप्लीमेंट्स आज की डेट में आपको मिल जाएंगे। आप खुद से रिसर्च करो कि आपको कौन सा लेना चाहिए, कौन सा सप्लीमेंट जल्दी कोलेजन को इंक्रीज करता है, कौन सा सप्लीमेंट काम करता है और कौन सा नहीं करता है, क्योंकि ऐसे कई हैं जो काम वाम भी नहीं करते। मैंने भी काफी रिसर्च करी है और मैं यूज करता हूँ एच के वाइटल्स का स्किन रेडियंस कोलेजन। देखो, सबसे पहले तो इसमें मरीन कोलेजन डला है, जो कि क्लिनिकली प्रूवन है कि आपके कोलेजन लेवल्स इंक्रीज करता है। दूसरी बात, इसमें विटामिन सी है, विटामिन ई है, हाइलुरोनिक एसिड है, बायोटिन भी है, मतलब ये एक कंप्लीट सप्लीमेंट है मेरी स्किन के लिए, मेरे बालों के लिए भी। देखो, मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि मुझे फाइन लाइन्स और रिंकल्स की प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन ये आपके acne scars को भी इंप्रूव कर सकता है, आपके ओपन पोर्स को भी टाइटन कर सकता है, क्योंकि बेसिकली इसका काम है आपकी बॉडी में कोलेजन लेवल्स को बढ़ाना, और जब आपके कोलेजन लेवल्स इंक्रीज होंगे तो स्किन ऑटोमेटिकली टाइटन और स्मूथ आउट होने लग जाएगी। अब देखो, ये एक नॉनवेज सप्लीमेंट है, तो कई लोग बोलते हैं भाई वेजिटेरियन सप्लीमेंट भी सजेस्ट करो, तो ट्रू बेसिक्स का वेजिटेरियन कोलेजन भी आप ले सकते हो, ये भी काफी अच्छा है। तो आपको इन तीनों तरीकों में सबसे अच्छा कौन सा लगा, जल्दी कमेंट करके बताओ। और भाई बहुत मेहनत लगती है, रिसर्च लगती है इन प्रोडक्ट्स को और इन्फॉर्मेशन को आप तक पहुंचाने में। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है ना तो प्लीज लाइक जरूर करके जाना। नमस्ते।